हेलो बच्चों, मैं हूं आपके हिंदी टीचर और मेरे क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हिंदी साहित्य, कला, संस्कृति और अभिव्यक्ति पाठ्यपुस्तक से आज मैं भारतेंदु हरिश्चंद्र जी द्वारा रचित मुकरियाँ को लेकर उपस्थित हूँ और आज मैं आप लोगों को दो नंबर मुकरी का अर्थ समझाऊंगी। तो आज इस विषय को आरंभ करने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि अमीर खुसरो की पहेलियाँ, सूर के पद और बिहारी के दोहे, इन सबसे संबंधित वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है और सभी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो जिन बच्चों ने अभी तक इस वीडियो को नहीं देखा है वे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और पूरे वीडियो को अच्छी तरह से देखें और समझें। तो चलिए आरंभ करती हूँ दो नंबर मुकरी। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी आधुनिक हिंदी के जनक माने जाते हैं और उन्होंने अपने मुकरी के माध्यम से ब्रिटिश शासन व्यवस्था पर प्रहार किया है। अंग्रेजी शासन व्यवस्था की ये जो शोषण करने की जो प्रक्रिया है, ब्रिटिश शासन व्यवस्था की जो सच्चाई है, इस सच्चाई को उजागर करना ही भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का उद्देश्य था। तो इसी बात को उन्होंने मुकरी के माध्यम से अभिव्यक्त किया है। तो चलिए मैं पहले मुकरी को पढ़कर सुनाती हूँ, फिर कठिन शब्द के अर्थ को बताने के बाद ही इसकी व्याख्या करूँगी। देखिए, धन लेकर कछु काम न आओ, ऊंची नीची राह दिखाओ, समय पड़े पर सीधे गुंगी, क्यों सखी सज्जन नहीं सखी चुंगी। तो अब चलिए कठिन शब्द के अर्थ को देख लेते हैं। देखिए शब्दार्थ क्या है, धन यानी रुपया पैसा, कुछ भी हो सकता है। कछु यानी कुछ भी, कोई भी। काम ना आना यानी उपयोगहीन। देखिए ऊंची नीची राह, इसका अर्थ है कठिन रास्ता और है उल्टा सीधा रास्ता, यानी जो रास्ता कठिनाई से भरा होता है उसके लिए हम लोग किस शब्द का प्रयोग करते हैं, ऊंचा नीचा रास्ता, कठिनाई से भरा हुआ रास्ता। यदि आप किसी से कुछ कहते हैं कि आपका जीवन कैसा रहा, तो क्या कहते हैं, मेरा जीवन जो है बहुत ही ऊंचे नीचे रास्ते से होकर गुजरा है। इसका मतलब क्या है, बहुत से कठिनाइयों को पार करता हुआ उसका जीवन जो है इस मुकाम तक पहुंचा है। इसलिए ऊंची नीची राह का अर्थ हो गया कठिनाई से भरा रास्ता या कठिन रास्ता या उल्टा सीधा रास्ता। देखिए समय पड़े, इसका अर्थ है ज़रूरत पड़ने पर। जैसे कहते हैं ना, समय पड़ने पर मैं आपकी सहायता करूंगा, यानी जब आपको ज़रूरत होगी तो मैं आपकी सहायता करूंगा, यानी समय पड़े का अर्थ हो गया ज़रूरत पड़ने पर।
सीधे, सीधे का अर्थ है एकदम से। देखिए गुंगी, गुंगी किसे कहते हैं? मौन, मुख से कोई शब्द ना निकलना। जब कोई व्यक्ति कुछ बोल नहीं पाता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? गुंगा कहते हैं, क्योंकि उसके मुख से कोई शब्द नहीं निकलता है। चुंगी अर्थात टैक्स, आप सभी जानते हैं कि हम लोगों को टैक्स देना पड़ता है, आज भी देना पड़ता है। तो टैक्स, टैक्स का नाम आपने सुना है कि हम लोग जब कोई सामान खरीदते हैं तो उसमें हम लोग आजकल जीएसटी देते हैं। ठीक इसी तरह से लोग जो आमदनी करते हैं, इनकम करते हैं, उसका भी टैक्स देते हैं। तो ब्रिटिश शासनकाल में अंग्रेज जो है भारतीयों पर टैक्स लगाते थे, तो इसी बात की चर्चा जो है इस मुकरी में की गई है। तो चलिए मुकरी का अर्थ समझते हैं। देखिए, धन लेकर कछु काम ना आओ। तो यहाँ पर एक सखी दूसरे सखी से फिर प्रश्न पूछ रही है कि हे सखी बताओ, ऐसा क्या है कि आप धन देते हैं, आप रुपया पैसा देते हैं, लेकिन वह रुपया पैसा आपके किसी काम नहीं आता है। साधारणतः हम लोग क्या करते हैं, जब रुपया पैसा कहीं देते हैं तो उसके बदले हमें कुछ मिलता है, चाहे वो सामान हो, चाहे रुपया के बदले कुछ अधिक रुपया इंटरेस्ट के साथ। लेकिन यहाँ पर एक सखी दूसरे सखी से जो पूछ रही है उसमें ये अर्थ छिपा है कि आप धन देते हैं लेकिन आपको उसके बदले कुछ मिलता नहीं है, यानी आपका धन बेकार चला जाता है, परंतु आपको धन देना पड़ता है। ऊंची नीची राह दिखाओ। और जब आप इस बारे में जानना चाहते हैं और आपको जो है कठिनाई से भरा रास्ता दिखाया जाता है, उल्टा सीधा राह दिखा दिया जाता है, यानी आप जब इस बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो आपको उल्टा सीधा रास्ता दिखा दिया जाता है, यानी सही सही बात आपको नहीं बताई जाती है, सही सही रास्ता आपको नहीं दिखाया जाता है। समय पड़े पर सीधे गूंगी। और जब आपको ज़रूरत है, यानी आपने पैसा दिया, आपने धन दिया, पर जब आपको किसी चीज़ की आवश्यकता है उस समय वह मौन हो जाती है, गूंगी बन जाती है, आपको उससे कोई जवाब नहीं मिलता है। क्यों सखी सज्जन? तो सखी पूछ रही है, क्या सखी वो सज्जन है? फिर वह मुकर कर सखी क्या कहती है, नहीं सखी चुंगी, नहीं सखी वो सज्जन नहीं है, वह तो चुंगी है अर्थात टैक्स है। तो ब्रिटिश शासनकाल में जो भारतीय थे उन पर तरह तरह के टैक्स लगाए जाते थे। भारत की दशा ऐसी हो गई थी कि यहाँ के लोगों को ठीक से पेट भर खाना भी नसीब नहीं हो रहा था। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने लिखा है, नोन तेल लकड़ी घासहू पर टिकस लगे जहाँ, चना चिरौंजी मोल मिले जहाँ दीन प्रजा कहाँ। यानी नमक, तेल, लकड़ी, घास पर भी क्या लग रहा है? टैक्स लग रहा है।
इसके साथ ही साथ और चना जो है चिरौंजी के भाव बिक रहा है। चना चिरौंजी मोल मिले, यानी चना जो है चिरौंजी के मोल मिल रहा है, यानी कितना महंगा हो गया है। और यह दशा हमारे ब्रिटिश शासनकाल की है, जहाँ पर दैनिक व्यवहार में आने वाली वस्तुओं पर भी टैक्स लगाया जाता था। इसलिए कहा गया है नून तेल लकड़ी घासहू पर। सोच के देखिए, नमक तेल लकड़ी और घास पर भी टैक्स लगाया जा रहा था। इसका उद्देश्य यही था कि अंग्रेज भारतीयों का शोषण इस तरह से कर रहे थे कि भारतीय इतने गरीब हो जाए, इतने दयनीय हो जाए कि ब्रिटिश शासन के खिलाफ अपना माथा ऊंचा ही ना कर पाए, ब्रिटिश शासन के खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद ही ना कर सके। इसलिए अंग्रेज़ों ने भारतीयों पर उनके दैनिक ज़रूरत की वस्तुओं पर क्या किया था, टैक्स लगा दिया था, ताकि भारत दिन प्रतिदिन गरीब होता जाए। तो इसी बात को, इसी सच्चाई को इस मुकरी में बतलाया गया है कि धन लेकर कछु काम ना आओ, यानी आपने धन दिया किसी अंग्रेजों को, अंग्रेज टैक्स के बहाने भारतीयों से धन ले लेते हैं, लेकिन उसका कोई उपयोग नहीं है। वे ज़रूरत पड़ने पर भारतीयों के किसी काम नहीं आते हैं, बल्कि मौन हो जाते हैं। इसलिए कहा है ऊंची नीची राह दिखाओ, समय पड़े पर सीधे गूंगी। ज़रूरत पड़ने पर वे गूंगे के समान हो जाते हैं और पूछने पर उल्टा सीधा रास्ता बतलाते हैं, यानी कठिनाई की ओर धकेल देते हैं। अंग्रेजी शासन व्यवस्था की ये जो शोषण करने की जो प्रक्रिया है, ब्रिटिश शासन व्यवस्था की जो सच्चाई है, इस सच्चाई को उजागर करना ही भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का उद्देश्य था। तो इसी बात को उन्होंने मुकरी के माध्यम से अभिव्यक्त किया है। तो उम्मीद करती हूँ कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की इस मुकरी का अर्थ आपने अच्छी तरह से समझ लिया होगा। यदि कहीं कुछ समझने में दिक्कत हुई हो तो कमेंट अवश्य करें, वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में शेयर करना ना भूलें। और जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ हैं। धन्यवाद।